navratri का चौथा दिन, माता का स्वरूप कुष्मांडा। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है इन खबर में। navratri का त्योहार चल रहा है। माता रानी की पूजा में आपको कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, इस दिन आप किस रंग के कपड़े पहने और साथ ही वो कौन से उपाय हैं जिसे करके आपके ऊपर माता रानी का खास आशीर्वाद बना रहेगा। जय माता दी दोस्तों, आप सभी पर माता रानी की खूब कृपा बने। कल यानी navratri का चौथा दिन है और इस दिन माता कुष्मांडा की पूजा की जाएगी। आपको बता दें, नवरात्र के चौथे दिन आप हरे रंग के कपड़े जरूर पहने। कुष्मांडा माता शांति का प्रतीक है। देवी माँ की पूजा करने से जीवन के संकट, दुख और तमाम बाधाएं, परेशानियां दूर होती हैं। माता रानी को आप रुद्राक्ष की माला, भगवा वस्त्र और गेंदे के फूल जरूर चढ़ाएं। कुष्मांडा माँ को प्रसन्न करने की विधि भी जान लीजिए। नवरात्र के चौथे दिन आपको सुबह जल्दी उठकर नहाना है। इसके बाद आपको पूजा की जगह पर अच्छे से साफ सफाई करनी है। इसके बाद माता कुष्मांडा की पूजा करनी है। दुर्गा माँ के स्वरूप की पूजा करने के लिए आपको लाल रंग के फूल, गुड़हल या फिर गुलाब के फूल को माँ के चरणों में अर्पित कर देना है। साथ ही आपको सिंदूर, धूप, दीप आदि भी दिखाना है। माता की पूजा करते समय आप हरे रंग के कपड़े जरूर धारण करें क्योंकि ये बेहद शुभ माना गया है। आप माता को पेठे, दही या हलवे का भोग लगा सकते हैं। माता को मालपुए भी चढ़ाए जाते हैं। ऐसी मान्यता है कि मालपुआ चढ़ाने से माता कुष्मांडा प्रसन्न होती है और अपने भक्तों पर अपना आशीर्वाद बनाए रखती है। ऐसा भी माना जाता है कि दुर्गा माँ के स्वरूप की विधि विधान से पूजा और व्रत करने वाले हर इंसान का भला होता है और उसके सारे रोग नष्ट होते हैं। माता हर उस इंसान को जो उनकी पूजा करता है उसे स्वस्थ शरीर का आशीर्वाद देती है। ऐसे में आपको माता रानी की आरती भी करनी है और आखिर में आपको माँ को भोग लगाया हुआ प्रसाद सब में बांट देना है। तो दोस्तों, माता रानी का आशीर्वाद आपके और आपके परिवार पर बना रहे। आपकी सारी मनोकामनाएं माता रानी पूरी करे। इस खबर में फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही तमाम एस्ट्रो टिप्स के लिए देखते रहिए इन खबर को।